मान लीजिए ये हमारे पास एक कंटेनर है और इस कंटेनर को हम यहाँ रखते हैं, हम पिस्टन की मदद से नीचे करते हैं। इसी को ही बोलते हैं इफेक्टिव वॉल्यूम, इसी को ही बोलते हैं इनकम्प्रेसिबल वॉल्यूम। पास ये एक मॉलिक्यूल है, प्रेशर का ताल्लुक क्या है, कोलिजन से है। अब बी मॉलिक्यूल ए मॉलिक्यूल को अपनी तरफ खींचेंगे। स्टूडेंट कहते हैं van der Waals equation याद नहीं होती। क्यों भाई? कहते हैं van der Waals equation की जरूरत क्या थी, जबकि पहले ही हमारे पास प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर को शो करने के लिए एक बड़ी आसान सी गैस की इक्वेशन मौजूद थी, that was PV is equal to nRT, a general gas equation. Kinetic theory of gas को भी एक्सप्लेन करती थी और काइनेटिक इक्वेशन के साथ भी रेलेवेंट थी। इतनी अच्छी इक्वेशन में van der Waals ने जाकर pressure correction और volume correction का क्या मामला खड़ा कर दिया, समझ से बाहर है। उसी को समझाने के लिए यहाँ आया हूँ। सबसे पहले हम वही इक्वेशन लिखेंगे जो हमें आती है, PV is equal to nRT, जो हमने कई दफ़ा मेंशन की है। It is called general gas equation. अगर आपने बाकी लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है। तो अब बात यहाँ पर यह आती है कि जब हम इस इक्वेशन में प्रेशर और वॉल्यूम जो किसी गैस का है वो मल्टीप्लाई करते और एन आर टी को भी मल्टीप्लाई करते, तो ये इक्वेशन कहती है कि इन सब का आंसर इसके बराबर आना चाहिए। लेकिन बड़ी अजीब बात थी और वो ये कि वो आंसर इक्वल नहीं आता था। यानी आपके पास कुछ पैरामीटर उधर हैं और कुछ पैरामीटर्स इधर हैं, और ये इक्वेशन वाज़ेह कह रही है कि it should be equal, but they are not going to be equal. Why? ऐसा कैसे? हम तो कहते थे ये बिल्कुल ठीक है। इसकी वजह यह है कि ये इक्वेशन कहा जाता है ideal gases के लिए है। अब ideal gases के लिए तो ठीक है और आंसर इक्वल भी आता है। फिर आप पूछेंगे सर ideal gases तो एग्जिस्ट ही नहीं करती, आइडियल गैस तो कोई होती ही नहीं है, और सबकी सब फिर गैसेस कौन सी होंगी? real gases होंगी ना। तो real gases के लिए एक और इक्वेशन और ideal gases के लिए एक और इक्वेशन। फिर इतना सारा चैप्टर पढ़ा दिया फजूल में, डायरेक्ट ही रियल गैस के लिए पढ़ा देते जो एग्जिस्ट करती थी। तो इसका आंसर बहुत ही ईजी है। अभी आपने चैप्टर में पढ़ा सब जगह पर कि भाई Boyle's law, Charles law, Avogadro's law वगैरह वगैरह फॉर द ideal gases. फिर आपने PV is equal to nRT को फाइंड आउट किया, फिर kinetic molecular theory और फिर kinetic molecular equation, और kinetic molecular equation से भी वो तमाम गैस लॉज derive किए जो गैस लॉज बनाते थे इस जनरल गैस इक्वेशन को। और उसके बाद चैप्टर का आखिरी हिस्सा आ गया, चैप्टर एंड।
ये क्या बात हुई भाई? बात असल में ये है कि आप सोचते कि अगर हम यही तमाम चीज़ें फॉर एग्जांपल मान लेते हैं यही हम real gases के लिए पढ़ रहे होते तो आपको पूरे साल में शायद एक ही चैप्टर पढ़ना पड़ता। वो कैसे शुरू होता? वो शुरू होता Boyle's law for the carbon dioxide, Boyle's law for the nitrogen, for the oxygen, for the ammonia, ऐसी लाइन लग जाती है लंबी सी। बॉयल्स लॉ ख़त्म होते होते और फिर उसके बाद चार्ल्स लॉ की बारी आती, फिर तो आप थक जाते हैं, आप कहते हैं बस ज़रूरत ही नहीं है, एक दो लॉ भी काफ़ी हैं। असल में मामला ये है कि हम ideal gases सोचकर लॉज बनाए और उन लॉज को फिर हमने अच्छी तरीके से पढ़ा, समझा कि वो किस तरह से काम कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम कहते हैं कि टेम्परेचर के बढ़ाने से वॉल्यूम बढ़ जाता है तो ये सिर्फ आइडियल गैस के लिए नहीं है, रियल गैस के लिए भी ऐसा है। और प्रेशर के बढ़ाने से जो वॉल्यूम है वो कम हो जाता है, तो ये बात भी दोनों के लिए ठीक है, आइडियल और रियल के लिए। फिर मामला ख़राब क्या है? मामला ख़राब क्या है वही आज हमने दुरुस्त करना है। तो मैंने थोड़ा सा आपको कंफ्यूज कर दिया है, कन्फ्यूजन को रिजॉल्व करते हैं। कन्फ्यूजन आपके दिमाग में यही आई है कि गैस लॉज और पड़े हैं और फिर हमने कुछ इक्वेशन ड्राइव की है और वह गलत है। किसके लिए? उन गैसेस के लिए जो वाकई में एग्जिस्ट करती हैं। तो फिर हम ऐसा क्या करें कि वही लॉज जो हमने पढ़ लिए हैं उनमें ऐसी तब्दीली लाई जाए कि जिन तब्दीली के बाद वो ना सिर्फ आइडियल के लिए काम करें बल्कि real gases के लिए भी काम करें। तो यही बात van der Waals ने अपनी इक्वेशन में की है। लेकिन एक मामला ये है कि अगर यही इक्वेशन हम real gases के लिए इस्तेमाल करते हैं तो मैंने जैसे आपसे कहा कि वो इक्वेशन जो रिजल्ट्स देती हैं वो सही नहीं होते हैं। इसी चीज़ को समझते हैं एक छोटी सी एग्जांपल से। अब मान लीजिए कि हमारे पास क्या है, ये एक स्पेसिफिक वॉल्यूम है, ठीक है, और यहाँ से हम लगाते हैं प्रेशर। तो देखिए प्रेशर के लगाने से अब वॉल्यूम कम हो गया है। अगर हम और प्रेशर लगाएं तो वॉल्यूम और कम हो जाएगा और हत्ता कि मैक्सिमम प्रेशर पर वॉल्यूम ज़ीरो हो जाएगा। ये वाली एग्जांपल मैंने आपको शुरू में भी एक प्रकार दी थी जहां हमने कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर के बारे में पढ़ा था, वो भी उसी प्लेलिस्ट का हिस्सा है जो इस चैप्टर के अंदर मौजूद है और डिस्क्रिप्शन में भी है। तो बहरहाल मैं दोबारा समझाता हूँ। मेरा ये बात कहने का मकसद ये था कि अगर मैं ऐसा करूँ, समझ लीजिए इसमें एक गैस भरी है जो कि रियल गैस है। फॉर एग्जांपल हम मान लेते हैं वो एयर है, एयर में कार्बन डाइऑक्साइड या नाइट्रोजन ज़्यादा मिकदार में होती है तो वो है। अब देखें मैंने इसको बंद कर दिया, अब इसमें से गैस निकल नहीं सकती। अब हम तो ये मानते हैं कि वो हवा, ये गैस क्या होनी चाहिए, जब उसको हम कंप्रेस करें, दबाएं, उस पर प्रेशर डालें तो उसको कंप्रेस हो जाना चाहिए या उसके मॉलिक्यूल को करीब आ जाना चाहिए और क्या हो जाना चाहिए, प्रेशर के बढ़ने के साथ साथ वॉल्यूम कम होना चाहिए। तो हमने प्रेशर बढ़ाया, क्या हुआ, वॉल्यूम कम हो गया। प्रेशर और बढ़ाया, वॉल्यूम उसी हिसाब से कम हो गया। अब थोड़ी देर के बाद आप ये देखें, अगर मैं एक हाथ से दबाना चाहूँ तो मैं दबा नहीं पा रहा हूँ, क्योंकि ये एक ऐसा वॉल्यूम है जो कि कम नहीं हो रहा। देखिए मैं ज़ोर से दबाता हूँ तो मैं थोड़ा और आगे गया, बस इससे ज़्यादा मेरे लिए आगे जाना मुश्किल हो गया है। यानी अगर मैं इसे छोड़ दूँ तो देखें ये खुद ब खुद वापस आ गया है, ठीक है जी, खुद ब खुद वापस आ गया है। अब मामला ये है कि ये क्यों ऐसा कर रहा है, इसकी वजह जो हम मान रहे थे कि प्रेशर के बढ़ाने से वॉल्यूम कम हो जाएगा, लेकिन एक वक्त ऐसा आता है कि प्रेशर के बढ़ाने के बावजूद भी वॉल्यूम कम नहीं होता है। यहाँ पर वो मसला पड़ता है आकर जो इस इक्वेशन को रॉन्ग करता है, क्योंकि प्रेशर के बढ़ाने से अगर वॉल्यूम उतना कम ना हुआ जितना कि हमारे गैस लॉस कह रहे थे, तो फिर यकीनन ये जवाब इक्वल नहीं आने वाला। तो आपने देखा कि थोड़ा सा हमें मुश्किल पेश आ रही है इस गैस के इक्वेशन को तमाम गैसेस के ऊपर अप्लाई करते हुए, ठीक है। अब चलते हैं kinetic molecular theory को समझने, थोड़ा सा समझेंगे, वो भी अलग से टॉपिक है, वो भी मौजूद है प्लेलिस्ट के अंदर, लेकिन हमने सिर्फ उन उन बातों को इस डिस्कस करना है जो van der Waals से ताल्लुक़ रखती हैं। तो आप ये देखें, kinetic molecular theory वैसे तो काफ़ी सारे पास्टुलेट रखती है, लेकिन हम इस वक्त दो पास्टुलेट के बारे में बहस करेंगे। Actual volume of the gas is negligible as compare to the volume of the gas, या इसको आप बोल सकते हो container, volume of the container. और दूसरा पॉइंट ये कहता है there are no attractive forces between the gas molecules. याद रहे कि ये जो थ्योरी है ये भी आइडियल गैस को सोचते हुए बनाई गई है, ठीक है। तो हम जब कंडीशंस आइडियल होंगी या फॉर द ideal gases होंगी तो ही ये वाली बातें दुरुस्त हो सकती हैं। लेकिन बात फिर वही आती है कि आइडियल गैस तो एग्जिस्ट नहीं करती, तो क्या real gases के लिए ये कैसी हैं? तो गलत है, ये हमने पहले भी जिक्र किया था, लेकिन आज फिर इसको हम अपने साथ लेके चलते हैं कि इसमें क्या गलत है। तो फिर वही पुरानी बात जो हमें ये इंजेक्शन सिखाने वाला है। अब मैं आपसे कहता हूँ कि इसमें कितनी गैस भरी जा सकती है। आप कहेंगे सर जितनी इसमें गुंजाइश है। देखें, सपोज कर लीजिए कि ये हमारे पास कंटेनर है और अगर मैं इसमें से क्या करूं, प्लंजर को खींचूं तो बाहर से हवा अंदर दाखिल या गैस अंदर दाखिल हो जाएगी। कितनी हो गई, यहाँ भर गई ना, जितनी जगह थी उतनी भर गई। तो हम कहेंगे कि जो कंटेनर का वॉल्यूम है एक्चुअली वही गैस का वॉल्यूम है, यानी कंटेनर जितना बड़ा होगा वॉल्यूम ऑफ द गैस भी उतना ही ज़्यादा होगा। तो यहाँ पर एक टर्म आती है that is called volume of the gas या वॉल्यूम ऑफ द कंटेनर। ये वाली बात बड़ी एहतियात से आपने समझनी है। वॉल्यूम ऑफ द गैस यानी जितना अंदर गुंजाइश है, जगह है, जितना फ्री वॉल्यूम है, उतना ही क्या है आपके पास इस कंटेनर का वॉल्यूम और उतना ही गैस का वॉल्यूम। फिर दूसरी बात जब इसी बात में ऐड करते हैं वो ये है कि फिर actual volume क्या हो सकता है, भाई गैसेस का actual volume क्या हो सकता है। तो इसके लिए आपने ये कहना है कि जब गैसेस होते हैं उनके मॉलिक्यूल दूर दूर होते हैं और वो बहुत दूर दूर से हरकत कर रहे होते हैं और वो रैंडम हरकत कर रहे होते हैं, और अगर हम गैस के मॉलिक्यूल को करीब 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 लेकर आएँ तो क्या होगा? तो आपको ये कहा जाता है वो करीब आते जाएंगे आते जाएंगे आते जाएंगे और गैस तो जगह घिरती ही नहीं है। अगर आप जिस रूम में बैठे हैं आप सोचें कि इसके अंदर मैं कितना कुछ और ला सकता हूँ, आप कहेंगे सारा तो खाली पड़ा है, थोड़ा बहुत सामान पड़ा है और भी आ जाएगा, लेकिन मैं कहूँ नहीं वहाँ तो पहले से ही गैस है तो आप क्यों लेकर आओगे? भाई खिड़की खुली है, सारी हवा अंदर आ गई है, अब तो कमरा भर गया है, अब आप अंदर कैसे लाओगे? आप कहेंगे sir there is no impact of the gas. भाई गैस तो पहले भी थी, फिर भी तो सोफ़ा आ गया, कुर्सी आ गई, या बेड आ गया, ये कंप्यूटर आ गया, मोबाइल भी तो आ गया है, तो और भी बहुत कुछ आ जाएगा। तो ये वाली बात ही तो कही थी किसने, जो पहले गैस लॉज ने, कि भाई जो वॉल्यूम है गैस का, यानी जो आपके कमरे में या किसी भी कंटेनर में गैस भरी हुई है, एक्चुअली वो इतनी नेग्लिजिबल है या इतनी कम है कि हम उसको नेग्लिजिबल तसव्वुर करेंगे। तो यही कहा गया कि भाई इसके अंदर ये जो आपको नज़र आ रहा है इसमें जितनी भी जगह है वो खाली है, उसमें आप कुछ और दाखिल कर सकते हो, कि पानी डाल सकते हो, कुछ भी डाल सकते हो। तो यही बात कही जा रही थी कि actual volume of the gas, यानी गैस को अगर आप इकट्ठा कर कर एक छोटी सी जगह में ले आए तो वो ना होने के बराबर जगह घेरेगा, इसलिए तो actual volume is negligible as compare to full volume. लेकिन ये बात फॉल्टी कैसे हुई? प्लंजर को हरकत देते जाएं देते जाएं देते जाएं तो क्या होगा? तो एक वक्त ऐसा आएगा कि मज़ीद नहीं अंदर जगह के वो भरी हुई है हवा से, गैस से, अब वो इफेक्ट करने लगी है, जिसको हम नेग्लिजिबल तसव्वुर कर रहे थे वो रियल में इफेक्ट करती है, वो जोर लगाती है वापस आ जाए, फिर वापस आ जाए, फिर वापस आ जाए, फिर वापस आ जाए। तो इसका मतलब तो ये है कि जिसको हम नेग्लिजिबल तसव्वुर कर रहे थे वो तो इफेक्टिव भी है। This point is faulty. दूसरे पॉइंट पर आप देखते हैं, there are no attractive forces between the gas molecules. हाँ, मॉलिक्यूल के दरमियान अट्रैक्टिव फोर्सेस ही नहीं है। अगर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन नहीं है तो गैस का एक मॉलिक्यूल दूसरे गैस के मॉलिक्यूल से इंटरेक्ट नहीं करेगा।
अब यही बात फॉल्टी है, वो कैसे मैं आपको समझाता हूँ। हम दो गैस मॉलिक्यूल कंसीडर करते हैं फॉर द HCl गैस। एक HCl गैस का मॉलिक्यूल ये और एक ये है। अब आपको ये बात समझ आती है कि पार्शियल पॉजिटिव और पार्शियल नेगेटिव साइड्स होते हैं, पार्शियल पॉजिटिव और पार्शियल नेगेटिव साइड्स होते हैं दोनों मॉलिक्यूल्स में। मॉलिक्यूल का पॉजिटिव एंड सेकंड मॉलिक्यूल के नेगेटिव एंड को अट्रैक्ट करता है, अट्रैक्शन होती है। इसी तरीके से अगर पोलर मॉलिक्यूल्स ना भी हों तो भी अट्रैक्टिव फोर्सेस हो सकती है और उनका नाम है instantaneous dipole, induced dipole forces. इसका जिक्र हम नेक्स्ट चैप्टर्स में करेंगे। तो अट्रैक्टिव फोर्सेस होती हैं। अगर आपको इसकी बात ना समझ आ रही हो तो आप ये समझें कि जब अट्रैक्टिव फोर्सेस नहीं होती तो फिर गैसेस आइडियली बिहेव करती हैं, लेकिन आइडियल गैस तो होती नहीं है, तो real gases के दरमियान तो अट्रैक्टिव फोर्सेस होती है। इसी तरह से कुछ गड़बड़ यहाँ है जिसकी वजह से एक्चुअली जो इम्पैक्ट आ रहा है वो आ रहा है प्रेशर पर। आप कहेंगे सर प्रेशर क्या मतलब? मैं कहूँगा pressure is actually a force, force of attraction, force of molecule. जब एक गैस का मॉलिक्यूल हरकत करते हुए कहीं टकराता है तो एक प्रेशर जनरेट करता है। तो अट्रैक्टिव फोर्सेस के मानने या ना मानने से प्रेशर पर क्या इंपैक्ट आता है, एक्चुअली ये वाली बात भी यहाँ पर डिस्कस होगी। तो प्रेशर एक्चुअली करेक्ट करना है और वॉल्यूम भी करेक्ट करना है। कहाँ पर? इधर अगर हम कर दें तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, हमारे पास यही equation PV is equal to NRT एक नई शक्ल धारेगी जिसका नाम होगा van der Waals equation, और उसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं हर गैस के लिए, रियल गैस के लिए। यानी रियल गैस में आपको क्या करना पड़ेगा, वैल्यूज पुट करेंगे और दोनों साइड्स यानी ये और ये साइड इक्वल आ जाएगा। तो अब देखते हैं वो इक्वेशन बनेगी कैसे और यहाँ पर जो हमारे पास कंसेप्चुअल मिस्टेक्स हैं वो कैसे हमने दूर करनी है। पहले हम बात करते हैं volume correction की, जो van der Waals ने किया। Van der Waals ने कहा कि actual volume of the gas is not negligible. पहले क्या था, negligible according to the kinetic molecular theory. अब van der Waals कहता है नॉट नेग्लिजिबल। मान लीजिए ये हमारे पास एक कंटेनर है और इस कंटेनर को हम यहाँ रखते हैं। अब इस कंटेनर के अंदर आपको जितनी जगह नजर आ रही है सारी खाली है, तो आप कह सकते हैं it is the volume of the container. मैं कहता हूं इसमें गैस कितनी भरनी है, तो आप कहेंगे सर जितना के अंदर खाली जगह है, यानी the volume of the gas is equal to the volume of the container. अगर हम मान लें कि हम इसमें गैस भरने जा रहे हैं तो हम कितनी गैस भर पाएंगे? ऐसा करते हैं हम पिस्टन की मदद से नीचे करते हैं।
और समेट लेते हैं जो अंदर पहले से हवा भरी हुई है। तो आपने देखा कि जैसे मैंने आपको पहले भी समझाया था इंजेक्शन की मदद से कि क्या करता है, आखिरकार आपको आगे आने या पिस्टन को आगे आने या प्लंजर से बोलते हैं जो मूव करता है को आगे आने नहीं देता। आपने सोचा हुआ था कि सारा कंटेनर ही खाली है, but the gas molecules are there and they have an impact, they have an effect. It means that there is an effective volume. तो मैं आपसे जो कह रहा हूं कि ये वॉल्यूम निकाल दो, इट इज excluded volume. इसी को ही बोलते हैं इफेक्टिव वॉल्यूम, इसी को ही बोलते हैं इनकम्प्रेसिबल वॉल्यूम, मतलब मजीद जगह खाली नहीं है। तो अब मैं आपसे पूछता हूं कि गैस के मॉलिक्यूल अगर आपने इसे मजीद भरने हैं तो फिर आपको कितनी जगह दरकार होगी। आप कहेंगे सर टोटल वॉल्यूम जो कंटेनर का है उसमें से बी को माइनस कर दें तो आपके पास वो वॉल्यूम बचेगा जो आज़ाद है, फ्री है। इसको हम अगर राइट करें अपनी बुक के एतबार से तो यूं लिख सकते हैं कि V free is equal to V यानी volume of the vessel minus B, B is an excluded volume जो कि अवेलेबल नहीं है, और वो निकाल देने पर ही आपको वेसल का फ्री वॉल्यूम मिलेगा। अब जो पहले वाली इक्वेशंस थी जैसे कि PV is equal to NRT, तो उसमें एक्चुअली हो रहा था ये फ्री वॉल्यूम को वेसल का वॉल्यूम समझ रहे थे या वेसल के वॉल्यूम को फ्री समझ रहे थे, या बोल लीजिए कि ये actual volume यही था, चाहे वेसल हो चाहे फ्री, इक्वल जो हुए तो यही actual volume तसव्वुर किया और यही वॉल्यूम दर्ज किया गया है यहाँ पर। लेकिन आपने एक बात देखी कि हम जो सोच रहे थे वी वेसल वही है आपके पास actual volume, कहते हैं नहीं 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 नहीं, अगर एक्चुअल करेक्ट वॉल्यूम लेना है तो फिर पहले वाले वॉल्यूम में से बी माइनस करना पड़ेगा। यानी अब हमें वी की जगह लिखना चाहिए V vessel minus B। Actually B excluded volume है, लेकिन आप कहेंगे सर जितनी मर्जी गैस का, नहीं जितनी मर्जी गैस का नहीं, एक मोल गैस का। तो हम अगर एक मोल गैस के लिए इक्वेशन लिखना चाहें तो हम लिखेंगे V vessel minus N B। तो ये आपके पास दूसरा एक्सप्रेशन हुआ। अगर आपने बहुत सारे मोल ले लिए हैं तो फिर आप अगर एन बी लगाएंगे वन टू थ्री फोर, अगर आपने वन मोल ही लिया है तो एन की जगह वन लगाने पर मल्टीप्लाई बी करने पर वो बी आ जाता है। तो for one mole of a gas the free volume, the volume which is available is equal to the V vessel minus B। और अगर जैसे मैंने कहा नंबर ऑफ मोल चेंज करेंगे तो एन वहां पर लगा सकते हैं। तो करेक्ट हो गया वॉल्यूम। पहले क्या था वॉल्यूम वी, और अब क्या है V जो था is equal to V vessel minus N B. तो अगर आप यहाँ पर ये लगा दें इक्वेशन दुरुस्त हो जाएगी। लो जी, हाफ काम तो हो गया। अब चलते हैं pressure correction की तरफ। Pressure correction, अब हम मान लीजिए कि हमारे पास ये एक मॉलिक्यूल है और वो आपके पास वेसल वॉल है। अगर मॉलिक्यूल उससे जाके टकराया तो क्या होगा, बाउंस बैक वापस आ जाएगा। अब इस तरह कई मॉलिक्यूल जाकर एक ख़ास जगह पे, जिसको हम बोलते हैं स्पेसिफिक एरिया या unit area of the wall, पर टकराएगा। और जब ये टकराएंगे तो जाहिर सी बात है एक फोर्स इंजेक्ट करेंगे। और हमने कई दफ़ा पढ़ा है कि जो फोर्स लगती है कोलिजन्स की वजह से, टकराव की वजह से दीवार पर वेसल की, और वो एक ख़ास एरिया पर अगर काउंट की जाए तो उसको हम उसी गैस का बोलते हैं प्रेशर। प्रेशर का ताल्लुक क्या है, कोलिजन से है, और जितनी अच्छी स्ट्रॉन्ग कोलिजन होंगी उतना ही प्रेशर क्या होगा, ज़्यादा होगा। अब अपनी समझ की खातिर अगर हम मान लें कि प्रेशर कैसे नापा गया है, तो हम ये समझते हैं दीवार के पीछे कोई खड़ा है और खड़े होकर नोट कर रहा है। सोच लीजिए कान एक आला है और उस आले की मदद से ही हम कुछ सुन सकते हैं। तो दीवार के उस तरफ अगर हम सुनेंगे आवाज़ आएगी ठक, तो आपने मालूम कर लिया हाँ भाई हाँ कुछ ना कुछ टकराया है। अब कितनी फोर्स से टकराया है उसके लिए क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको क्या एक आला लगाना पड़ेगा। तो वो आला अगर वहाँ पे लग जाता है तो वो बताएगा कितनी फोर्स से ये चीज़ टकराई है। तो आपने देखा कि हमने फोर्स मालूम कर ली, ठीक है जी। अब जो फोर्स मालूम कर ली हम खुश हो गए, ओए होए पता चल गया फोर्स का और पता लग गया प्रेशर का। और हमने फ़ौरन ही कहा कि जो हमने प्रेशर मालूम किया यानी ऑब्जर्व किया है उस वॉल की दूसरी साइड से, तो वही तो है प्रेशर ऑफ अ गैस, यानी कि एक्चुअल प्रेशर। तो भाई तो जो हमने ऑब्जर्व किया वही प्रेशर हमने माना कि एक्चुअल प्रेशर है। और साइंटिस्ट ने जो पहले थे उन्होंने कहा हाँ भाई ये रहा वो pressure, that is actual pressure. बात हो गई ख़त्म। लेकिन ये वाली बात सही नहीं थी। वो क्यों? देखो भाई, अब सोचना आपने ये है कि अब आपके पास गैस ए की जगह पर या ए के साथ साथ दूसरे बी मॉलिक्यूल भी यहाँ पर मौजूद हैं। अब जो गैस बी के मॉलिक्यूल हैं, अगर हम सोचें जैसे कि कहा किसने, van der Waals ने, कि देयर आर अट्रैक्टिव फोर्सेस, पहले ही मैंने थोड़ा सा आपको समझाया है। तो अगर अट्रैक्टिव फोर्सेस हैं तो क्या होगा, अब बी मॉलिक्यूल ए मॉलिक्यूल को अपनी तरफ खींचेंगे। अब क्या होगा, मॉलिक्यूल अभी भी जाकर वॉल से टकराएगा क्योंकि वो टकराता है, प्रेशर बनाता है। बी ने ए को अट्रैक्ट किया तो ए ने जितना जोर से जाकर टकराना था वो नहीं टकरा पा रहा था। एक्चुअल रीजन ये थी, लेकिन इस बात का आपको पता नहीं था क्योंकि आप तो सोचते थे कि there are no attractive forces. तो आपने सोचा कि जो हमने कान लगा के या आला लगा कर प्रेशर मालूम किया है गैसेस का, वो फोर्स तो हम एक्चुअल मान रहे थे, लेकिन हुआ ये कि जो ऑब्जर्व प्रेशर था वो एक्चुअल प्रेशर से कुछ कम मालूम हुआ। कितना कम मालूम हुआ? P प्राइम, या आप बोल लीजिए लेसेंड प्रेशर कम हुआ, यानी B मॉलिक्यूल की अट्रैक्शन की वजह से A मॉलिक्यूल जो इतना ज़्यादा जोर से टकरा सकते थे नहीं टकरा पाए, कितना कम टकरा पाए हैं, मतलब उस कमी का नाम रखा गया है P प्राइम। यानी अगर जो आपने चीज़ ऑब्जर्व की एक्चुअली वो एक्चुअल प्रेशर नहीं थी बल्कि उसमें प्रेशर कुछ कम था। तो अगर मैं आपसे कहता हूं कि मुझे P एक्चुअल यानी प्रेशर एक्चुअली में मालूम करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा भाई? एक्चुअल प्रेशर में अगर यही रहने दें और इसको वहां ले जाए मैथमेटिकली भी तो बात समझ में आ जाएगी। तो जो आपने ऑब्जर्व किया, बाहर खड़े होकर मालूम किया, उसमें आपको जमा करना पड़ेगा वो प्रेशर, क्योंकि आप पहले गलती कर रहे थे, आपने प्रेशर तब मालूम किया जब आप सोच रहे थे अट्रैक्टिव फोर्सेस तो होती ही नहीं है, और यही बात बस दुरुस्त है। लेकिन चूंकि अट्रैक्टिव फोर्सेस होती हैं तो फिर आपको, आप चूंकि कंटेनर से क्या है बाहर, और कंटेनर के अंदर तो आप देख नहीं सकते थे, और आप सोचते थे बस जितना मॉलिक्यूल टकराया वही उसका प्रेशर है एक्चुअल, लेकिन ऐसा नहीं, बल्कि एक्चुअल प्रेशर में कुछ वो प्रेशर भी आप जमा करें जो आपकी थ्योरी की मिस्टेक थी। तो अट्रैक्टिव फोर्सेस चूंकि होती हैं इसलिए गैस के मॉलिक्यूल फुली कोलाइड नहीं कर सकते, उतनी फोर्स नहीं लगा सकते जितनी कि वो लगा सकते हैं जो वाकई में उनकी एक्चुअल पोटेंशियल है। तो फिर हमें एक्चुअल प्रेशर लिखने के लिए ऐसा करना पड़ेगा। तो ideal gases का अगर जिक्र किया जाए तो उसमें यही प्रेशर जो आपने ऑब्जर्व किया वही एक्चुअल है, लेकिन van der Waals ने कहा नहीं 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 नहीं, इस वाले प्रेशर में आपने अगर एक्चुअल प्रेशर लेना है तो आपको यही प्रेशर पहले देख रहे ना, पहले दोनों बराबर थे, एक्चुअल और ऑब्जर्व बराबर थे, तो चाहे ये समझ लें चाहे ये समझ लें, दोनों पी में से कोई भी एक पी समझ लें क्योंकि दोनों बराबर हैं। लेकिन अब के चूंकि हम एक्चुअल प्रेशर ले रहे हैं तो पहले वाले प्रेशर में आपको कुछ हिस्सा जमा करना पड़ेगा, तब जाकर आप रियल प्रेशर मालूम कर सकेंगे या एक्चुअल प्रेशर। रियल इसलिए कह रहा हूं फॉर द real gases. तो इसका मतलब ये हुआ कि ये वाली इक्वेशन है दुरुस्त, लेकिन तब जब अट्रैक्टिव फोर्सेस नहीं होती। लेकिन यही इक्वेशन जब गलत हो जाती है क्योंकि real gases में तो अट्रैक्शन होती है और पाइप भी real gases जाती हैं, तो van der Waals ने real gases के लिए एक नई इक्वेशन बनाई और उसको हम यहाँ पर लिखते हैं। हाँ जी, P की जगह क्या लिखेंगे? P observe plus P prime. अच्छा, बुक ने ऑब्जर्व का इस्तेमाल नहीं किया, तो आप अगर नहीं भी इस्तेमाल करते तो भी ठीक है, और अगर करना चाहें तो कर सकते हैं। P प्राइम, लो भाई, यानी P ऑब्जर्व में आपको P प्राइम जमा करना पड़ा और वॉल्यूम अगर आप, क्योंकि P के साथ V मल्टीप्लाई हो रहा है तो हम ये वाला फैक्टर P वाला V के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। तो V हमने कितना मालूम किया, V फ्री, असल में जो हमने बताना है वो यही है, तो V vessel minus N B। तो किताब ने वेसल नहीं लिखा फिलहाल, लेकिन कुछ बुक्स ने अपने तरीके से इसको एक्सप्लेन किया होता है, लेकिन मैं पूरे कंसेप्ट के साथ इसको लिख रहा हूँ। तो यहाँ पर P observe plus P prime is equal to V vessel minus N B, यानी ये आपने करेक्ट फॉर्म लगा दी और इसी तरीके से ये भी आपने एक करेक्ट फॉर्म लगा दी। ये जी बन गई van der Waals equation के पहले दो हिस्से और बाकी वो बिल्कुल सही है is equal to N R T. तो ये एक फॉर्म है van der Waals equation की, लेकिन वो कुछ इस तरह से भी नहीं बता, बता रहा, बल्कि कुछ एक्सप्लेन भी कर रहा है। और जिस चीज़ को एक्सप्लेन करना है दैट इज पी प्राइम या लेसेंट वॉल्यूम। ये लेसेंट वॉल्यूम कितना है, इसकी कोई एक मिकदार होनी चाहिए। बाय कंसेप्चुअल ऐसे लिखना ठीक है, लेकिन इसकी वैल्यू को पुट नहीं कर सकते इस इक्वेशन में। तो इसकी वैल्यू को पुट करने के लिए थोड़ा सा हमें मजीद आगे की तरफ चलना पड़ेगा। हम मान लेते हैं कि पी प्राइम किसके ऊपर इन्हसार करता है, डिपेंडेंट किस पर है। देखें, हमने इस वक्त मॉलिक्यूल ए और बी दोनों लिए हैं, ये दो अलग-अलग मॉलिक्यूल नहीं है, बस हमने इन्हें सोचने के लिए ए ही बी है और बी ही ए है, क्योंकि बस फ़र्क ये है कि जिसको हम ऑब्जर्व कर रहे हैं और जो अट्रैक्ट हो रहा है उसको ए कह दिया। इस तरह कोई ना कोई बी भी हर वक्त अट्रैक्ट हो रहा है और वो भी कोलाइड करते हुए कम प्रेशर लगाएगा, तो हर बी ए है और ए बी है, यानी सारे के सारे गैसेस के मॉलिक्यूल तो सेम होते हैं। तो हम कह सकते हैं कि P prime is directly proportional to the concentration of A type of molecule and B type of molecule. यानी अगर आप सारी मॉलिक्यूल्स की कंसंट्रेशन, जितनी किसी भी कंटेनर में गैस के मॉलिक्यूल ज़्यादा होंगे उतना ही लेसेंट वॉल्यूम ज़्यादा होगा, यानी अट्रैक्शन अपनी तरफ क्या होगी, ज़्यादा से ज़्यादा होगी बी मॉलिक्यूल की ए मॉलिक्यूल के लिए। अगर वो मॉलिक्यूल की तादाद कम होगी तो अट्रैक्शन भी कम होगी और पी प्राइम लेसेंट प्रेशर भी कम होगा। तो बहरहाल अगर हम इसको कुछ यूं लिखें, P prime is proportional to the N over V, N is a number of mole and V is a volume, और जो इस कंटेनर में टोटल जगह है, वॉल्यूम है, वो V है। तो टोटल वॉल्यूम में ए टाइप के मॉलिक्यूल N होंगे और उसी वॉल्यूम में जो सेकंड टाइप के मॉलिक्यूल होंगे उनके भी नंबर ऑफ मोल कुछ ना कुछ होंगे। तो अगर इसको सिंप्लीफाई करें तो कुछ यूं करना पड़ेगा, N square over V square P prime. अगर हम इक्वल करें तो कोई ना कोई कांस्टेंट लगाना पड़ेगा, that constant is A in this case and N square over V square. तो ये है जी आपके पास एक और टर्म, और अगर हम माने कि n is a number of mole और वो गैस के मॉलिक्यूल अगर एक ही मोल है तो n की जगह अगर वन पुट कर दिया जाए, यानी मोल को वन कहा जाए, तो P prime will be equal to A over V square. लो जी, ये एक और एक्सप्रेशन आ गया है for the one mole of a gas.
इसका मतलब ये है कि अगर आप इसी इक्वेशन में P प्राइम की जगह पर ये वैल्यू पुट कर दें, अगर आप यहाँ n लगा रहे हैं, अगर आप यहाँ n लगा रहे हैं क्योंकि नंबर ऑफ मोल दे रहे हैं, तो आप P प्राइम का भी वो वाला फार्मूला यूज़ करेंगे जो कि क्या होता है, नंबर ऑफ मोल रखता है। तो लिखते देखते हैं अभी P, अब वो कितना लिख लें, ऑब्जर्व ना लिखें, P is plus A N square over V या N square A over V square भी लिखते हैं। बहरहाल हम अपने कंसेप्ट से लिखते हैं A N square over V square. लो भाई, बस P प्राइम की वैल्यू ऐड कर दी है और बाकी वैसे का वैसा V minus N B is equal to N R T. अब अगर कोई आपसे कहता है कि भाई van der Waals equation लिखो for one mole of a gas, तो आप कहेंगे सर इसमें कौन सा मसला है, हर एन की जगह पे वन पुट कर दीजिए और खुद ब खुद क्या होगा, फार्मूला चेंज हो जाएगा और P is equal to A over V square आ जाएगा, V minus N B की जगह V minus B आ जाएगा, just is equal to N R T की जगह N खत्म कर दें आर टी आ जाएगा। तो ये आपके पास एक नई इक्वेशन आ गई है। अगर क्विकली राइट कर दें तो कुछ ऐसे बनेगी, final equation for the one mole of a gas, but you can say for the real gas. जो हमारे पास नई चीज़ें आई हैं, जैसा कि हमारे पास A और B है, ये constants हैं और इनको हम बोलते हैं van der Waals constants. A and B और van der Waals constants. इन constants में ही सब कुछ छुपा है। इक्वेशन को कुछ यूं तब्दील करें कि अब ये real gases के लिए, हर गैस के लिए अलग बिहेव करेगी। तो वाकई में ऐसा है कि देखो भाई, इस इक्वेशन की अब जो नई फॉर्म आई है वो आप इनमें से कोई ले लें, वो फॉर्म मौजूद है और नई चीज़ें जो दाखिल हुई हैं वो ए और बी है। अब अगर हम अपने एक टेबल पर देखें, जैसे कि यहाँ देख सकते हैं, तो आपको डिफरेंट गैसेस के लिए क्या नज़र आ रहा है, ए और बी की वैल्यू डिफरेंट है। तो हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, कोई भी गैसेस यहाँ मौजूद हैं अगर, तो वो गैसेस क्या कर रही हैं, अगर उनके ए और बी आप पुट कर कर इसी ही इक्वेशन के साथ निकालें तो राइट हैंड साइड बराबर होगी लेफ्ट हैंड साइड। तो आपने यहाँ पर नोट किया कि हमने एक इक्वेशन को ऐसे चेंज किया कि अब वो हर गैस के लिए क्या हो रही है, अप्लाई हो रही है। मतलब कंसेप्ट वही रहेंगे जो आपने पहले पढ़े हैं आइडियल गैस के लिए, चैप्टर उतना ही रहेगा, लेकिन थोड़ी सी बात इजाफी करने से हमें पूरी बुक के अंदर सिर्फ गैस लॉज पढ़ने नहीं पड़े, बल्कि क्या हुआ है, हमें एक छोटा ए और बी दो कांस्टेंट इस्तेमाल करने से सारे के सारे इक्वेशन की दुरुस्त मालूमात मिल गई हैं। अब थोड़ा जिक्र करते हैं ए और बी के units का। अब जैसा कि आपको पता है कि P prime is equal to A N square over V square, तो अगर हम जस्ट ए के बारे में जानें कि इसके units क्या हैं, तो इस इक्वेशन को थोड़ा सा सॉल्व करते हैं। ए को रखें ए की तरफ और बाकी मालूमात या पैरामीटर्स को ले जाएं एक साइड पर, तो क्या बनेगा, P prime V square over N square. तो ये आपके पास इक्वेशन है। इसमें हम प्रेशर, वॉल्यूम और नंबर ऑफ मोल्स के units को एंटर करते हैं। तो प्रेशर हमारे पास एटमॉस्फेयर, वॉल्यूम हमारे पास डी एम क्यूब क्योंकि फार्मूले में स्क्वायर है तो आप यहाँ पर स्क्वायर लेंगे, डिवाइड बाय मोल्स, ये यूनिट मोल ही होती है पर यहाँ पर स्क्वायर। अब आप इन सबको एक साथ लिख दें, ये थ्री टू द सिक्स हो जाएगा और ये स्क्वायर ऊपर चला जाएगा। तो सीधा करके लिखें तो एटमॉस्फेयर डी एम सिक्स या raised power six and mole in reverse two, तो ये आपके पास यूनिट हो गया ए का। अब हम बात करते हैं किसके बारे में, बी के बारे में। बी के यूनिट बहुत ही आसान है, क्यों? क्योंकि हम ये बात जानते हैं बी इज excluded volume, और excluded volume, volume के यूनिट तो अभी हमने लगाए हैं, that is D M cube. तो ये हमारे पास हो गए स्टैंडर्ड यूनिट्स। लेकिन अगर आप एसआई यूनिट का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो फिर आपको लगाना पड़ेगा newton per metre square for the pressure, और फिर मीटर क्यूब लगाना पड़ेगा वॉल्यूम की जगह पर। तो इसी तरह से यहाँ पर भी आप मीटर क्यूब लिखकर बता सकते हो कि ये यूनिट है एसआई यूनिट्स। तो एसआई और स्टैंडर्ड यूनिट्स दोनों आपने देखे फॉर द बी। और अगर हम ए के लिए भी यहाँ पर न्यूटन पर मीटर स्क्वायर लगाएं, यहाँ मीटर स्क्वायर लगाएं, तो देखें ये थोड़ा सा मीटर और यहाँ का मीटर क्यूब जो है वो क्या होगा, सिंप्लीफाई होगा। मैं डायरेक्टली आंसर लिखता हूँ, newton metre raise to power plus four, और मोल नहीं कटेगा या जुड़ेगा किसी से, ये वही रहेगा मोल इन रिवर्स टू। तो भाई ये हो गई आपकी असाइनमेंट, या आपने खुद निकालना है, बस लगाना है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर और यहाँ लगाना है मीटर क्यूब, और फिर देखें कि आंसर आप निकाल सकते हैं या नहीं निकाल सकते, क्या आपका ये यूनिट निकलता है। तो बहरहाल ये आपके पास standard units, SI units, standard units, SI units, और ये हो गई जी कंप्लीट। एक और क्वेश्चन आया था कि सर ये जो हमारे पास मोलर वॉल्यूम होता है और excluded volume होता है, क्या ये सेम होता है? तो इसी के बारे में बताते हैं, नहीं भाई ये सेम नहीं होता है। देखिए अभी हमने गैस के पार्टिकल्स को क्या किया था, बिल्कुल कंप्रेस, और कंप्रेस करने के बाद जो हमारे पास ये वॉल्यूम बना था इसको हमने बोला था that is excluded volume या इनकम्प्रेसिबल वॉल्यूम, ठीक है जी। लेकिन आप सोचें कि अभी भी ये गैस है और गैस के मॉलिक्यूल के दरमियान तो खाली जगह होती है, क्या अभी भी है? हाँ, अभी भी इतनी खाली जगह है कि गैस गैस ही रहे। लेकिन एक तसव्वुर को लें कि अगर हम गैस के मॉलिक्यूल्स इतने करीब कर दें, इतने करीब कर दें कि उनके दरमियान कोई भी स्पेस ना रहे, तो एक्चुअली में वो गैस नहीं रहती बल्कि वो लिक्विफाई हो जाती है और इवन के सॉलिडिफाई भी हो सकती है। तो बात यह है कि हम इतना करीब मॉलिक्यूल्स को लाकर गैस को in the form of gas नहीं रख सकते, लेकिन हम ये सोच तो सकते हैं कि अगर गैस के मॉलिक्यूल इतने करीब आ जाएं कि उनके दरमियान कोई खाली जगह ना बचे, तो यही तो है वो actual volume. तो बात यहाँ पर यह है कि इसको हम actual volume भी बोल सकते हैं, और चूँकि ये एक मोल के लिए तसव्वुर किया जाता है तो यही वॉल्यूम जो कि अब आपको नज़र आ रहा है रियल में एग्जिस्ट नहीं करता बल्कि हमारी सोच में एग्जिस्ट करता है। और चूँकि एक मोल गैस के मॉलिक्यूल इतनी जगह पर आ सकते हैं अगर उनके दरमियान कोई खाली जगह ना हो, तो यही कहलाता है actual volume of a one mole of a gas या फिर मोलर वॉल्यूम। तो अब हम यूँ बोल सकते हैं कि actual volume चार गुना कम होता है देन द excluded volume. कि अगर हम चार दफ़ा मोलर वॉल्यूम को मिलाएं तो तब जाकर बनता है एक एक्सक्लूडेड वॉल्यूम। तो ये भी आपको कहीं पढ़ने को मिलता है कि B is equal to four V M। तो यही है वो स्टोरी कि वाकई में मोलर वॉल्यूम होता है या actual volume होता है कम, लेकिन हम कंसिडर करते हैं एक्सक्लूडेड, इफेक्टिव या इनकॉम्प्रेसिबल वॉल्यूम को। तो कैसा लगा ये इंजेक्शन? दिमाग में इंटेलिजेंस बढ़ाने का इंजेक्शन था ये। और मज़ीद इंटेलिजेंस बढ़ाएं, देखते रहें, लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें, दूसरों के साथ शेयर करें ताकि उनको अभी इंपॉर्टेंट मालूमात मिल सके। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।